हेलो दोस्तों, नमस्कार। दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर आपको सभी विषयों का प्रैक्टिस सेट मिल जाएगा जो परीक्षा की दृष्टि से अति महत्वपूर्ण है। तो जो आज का प्रैक्टिस सेट है वह हमारा इतिहास सामान्य ज्ञान से संबंधित है। इससे पहले मैंने इतिहास के लगभग बहुत सारे प्रैक्टिस करवा दिए, लेकिन इस प्रैक्टिस सेट के अंतर्गत मैंने तीन प्रैक्टिस सेट करवाया है, जिसमें लगभग मैंने सात आठ सौ प्रश्नों पर चर्चा की है। अगर आपने वह वीडियो नहीं देखा है तो आप हमारे प्लेलिस्ट में जा कर के देख सकते हैं। उसके बाद से आज से जो है 501 नंबर से लेकर के हम शुरू करते हैं। तो चलिए देर न करते हुए फटाफट इसको शुरू कर देते हैं। आप लोगों को वीडियो फुल वॉच करना है जिससे आपको फायदा मिल सके। कश्मीर का शासक जो कश्मीर का अकबर नाम से जाना जाता था वह है हैदर शाह, जैनुल अब्दीन, सिकंदर बुतशिकन या शमसुद्दीन शाह। तो कश्मीर का शासक जो कश्मीर का अकबर नाम से जाना जाता था वह जैनुल अब्दीन है। ऑप्शन बी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। कौन सा ऑप्शन? बी। विजयनगर किस नदी के तट पर स्थित है? तो विजयनगर जो है वह तुंगभद्रा नदी के तट पर स्थित है। विजयनगर के महान साम्राज्य के अवशेष कहाँ पाए जाते हैं? तो विजयनगर के महान साम्राज्य के अवशेष जो है वह हम्पी में पाए जाते हैं। विजयनगर का प्रथम शासक कौन था जिसने पुर्तगालियों के साथ संधि की? तो वह जो है कृष्णदेव राय था। चार मीनार का निर्माण किसने करवाया था? तो चार मीनार का निर्माण जो है वह ओली कुतुबुद्दीन शाह ने करवाया था। गोलकुंडा कहाँ अवस्थित है? तो गोलकुंडा जो है वह हैदराबाद में अवस्थित है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, हम्पी का खुला संग्रहालय किस राज्य में है? तो हम्पी का खुला संग्रहालय वह जो है कर्नाटक राज्य में है। मीनाक्षी मंदिर कहाँ स्थित है? तो मीनाक्षी मंदिर जो है वह मदुरई में स्थित है। नेक्स्ट है, कौन सा सुल्तान नया धर्म चलाना चाहता था किंतु उलेमाओं ने विरोध किया? तो उलेमाओं ने अलाउद्दीन खिलजी जो है नया धर्म चलाना चाहता था, लेकिन इसका विरोध जो है उलेमाओं ने किया था। दिल्ली के सुल्तान बलबन का पूरा नाम था। तो दिल्ली के सुल्तान बलबन का पूरा नाम गयासुद्दीन बलबन था। क्या था? गयासुद्दीन बलबन था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस राजवंश के अंतर्गत विजयरथ का चरमोत्कर्ष हुआ? तो तुगलक राजवंश के अंतर्गत। जवाबित थे, तो जवाबित जो है राज के कानून थे। ठीक है, ऑप्शन ए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा।
किसने सल्तनत काल में प्रचलित डाक व्यवस्था का विस्तृत विवरण दिया? तो इब्न बतूता ने इसका विस्तृत विवरण दिया था। रजिया सुल्तान किसकी बेटी थी? तो रजिया सुल्तान जो है वह इल्तुतमिश की बेटी थी। किसके शासनकाल में सबसे अधिक मंगोल आक्रमण हुए? तो अलाउद्दीन खिलजी के शासनकाल में सबसे अधिक मंगोल आक्रमण हुए थे। निम्नलिखित में से किस खिलजी शासक ने दिल्ली के राज सिंहासन पर बैठने के लिए अपने ससुर की हत्या कर दी थी? तो अलाउद्दीन खिलजी ने दिल्ली के शासन पर बैठने के लिए अपने ससुर की हत्या कर दी थी। ऑप्शन ए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। हड़प्पा के लोगों की सामाजिक पद्धति क्या थी? तो हड़प्पा के लोगों के लिए सामाजिक पद्धति उचित समतावादी थी। सिंधु सभ्यता का सर्वाधिक उपयुक्त नाम क्या है? तो सिंधु सभ्यता का सर्वाधिक उपयुक्त नाम जो है वह हड़प्पा सभ्यता है। नेक्स्ट है, सिंधु सभ्यता में वृहत स्नानागार पाया गया था। तो सिंधु सभ्यता में वृहत यानी बड़ा स्नानागार जो है वह मोहनजोदड़ो में पाया गया था। सिंधु सभ्यता की मुद्रा में किस देवता के समतुल्य चित्रांकन मिलता है? तो वह जो है आदि शिव देवता के समतुल्य चित्रांकन मिलता है। हड़प्पा सभ्यता किस युग की थी? तो हड़प्पा सभ्यता जो है वह कांस्य युग की थी। प्रतिहार वंश का महानतम राजा कौन था? तो प्रतिहार वंश का महानतम राजा वत्स राज था। जलियांवाला घटना कहाँ हुई थी? तो यह जो है अमृतसर में हुई थी। निम्नलिखित में से कौन सी फसल हड़प्पा कालीन लोगों के द्वारा उत्पादित नहीं की जाती है? तो दालें जो है हड़प्पा कालीन लोगों के द्वारा उत्पादित नहीं की जाती हैं। ऑप्शन डी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। हड़प्पा के मिट्टी के बर्तनों पर सामान्यतः किस रंग का उपयोग हुआ था? तो इस पर जो है लाल रंग का उपयोग हुआ था। मांडा किस नदी के किनारे स्थित था? तो मांडा जो है वह सतलज नदी के किनारे स्थित था। ऑप्शन ए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। कपिल मुनि द्वारा प्रतिपादित दार्शनिक प्रणाली है। तो कपिल मुनि द्वारा प्रतिपादित दार्शनिक प्रणाली जो है सांख्य दर्शन है। उपनिषद काल के राजा अश्वपति शासक थे, तो यह जो है केकई के शासक थे। चरक संहिता नामक पुस्तक किस विषय से संबंधित है? तो चरक संहिता नामक पुस्तक जो है वह चिकित्सा से संबंधित है। किस वेद में जादुई माया और वशीकरण का वर्णन है? तो अथर्ववेद में जो है जादुई माया और वशीकरण का वर्णन मिलता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन हमारा, ऋग्वेद का कौन सा मंडल पूर्णतः सोम को समर्पित है? तो नौवां मंडल जो है वह पूर्णतः सोम को समर्पित है। ऋग्वेद में सबसे पवित्र नदी किसे माना जाता है? तो ऋग्वेद में सबसे पवित्र नदी जो है सरस्वती को माना जाता है। ऑप्शन सी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। वह स्रोत जिसमें पाटलिपुत्र के प्रशासन का वर्णन उपलब्ध है वह है, तो वह जो है इंडिका है। अशोक के शिलालेखों में प्रयुक्त भाषा है, तो अशोक के शिलालेखों में प्रयुक्त भाषा प्राकृत भाषा है। ऑप्शन सी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस मौर्य राजा ने दक्कन की विजय प्राप्त की थी? तो चंद्रगुप्त ने जो है दक्कन की विजय प्राप्त की थी। मेगास्थनीज ने भारतीय समाज को कितनी श्रेणियों में विभाजित किया था? तो सात श्रेणियों में विभाजित किया था। निम्न में से कौन सा क्षेत्र अशोक के साम्राज्य में सम्मिलित नहीं था? तो अशोक के साम्राज्य में जो सम्मिलित नहीं था वह श्रीलंका था। पाटलिपुत्र को किस शासक ने सर्वप्रथम अपनी राजधानी बनाई? तो चंद्रगुप्त मौर्य ने जो है पाटलिपुत्र को सर्वप्रथम अपनी राजधानी बनाई थी। ठीक है, पाटलिपुत्र में स्थित चंद्रगुप्त महल मुख्यतः बना था, तो यह जो है लकड़ी का बना हुआ था, जिसके ग्रंथ में चंद्रगुप्त मौर्य का विशिष्ट रूप से वर्णन हुआ है वह है, तो वह जो है विशाख दत्त है। सातवाहनों ने पहले स्थानीय अधिकारियों के रूप में काम किया था, तो यह जो है मौर्यों के अधीन काम किया था। निम्नलिखित में से वह महानतम कुषाण नेता कौन था जो बौद्ध बन गया था? तो वह जो है कनिष्क था। कुषाण काल के दौरान मूर्तिकला की गंधार शैली निम्नलिखित में से किसका मिश्रण है? तो वह जो है भारत ग्रीक शैली का मिश्रण है। किस स्थान से अशोक के स्तंभ के लिए पत्थर लिया जाता है? तो चुनार स्थान से जो है अशोक के लिए, अशोक के स्तंभ के लिए पत्थर लिया जाता था। ठीक है, सर्वप्रथम रोम के किन लोगों का व्यापार प्रारंभ हुआ? तो तमिलों एवं चेरों का। निम्नलिखित में से कौन कनिष्क के बौद्ध होने के लिए उत्तरदायी है? तो अश्वघोष जो है कनिष्क के बौद्ध होने के लिए उत्तरदायी है। किस संगमयुगीन राज्य के संरक्षण में तेन संगमों का आयोजन किया गया? तो पांड्य संगमयुगीन राज के। गुप्त वंश के शासक ने सर्वप्रथम महाधिर, महाधिराज की उपाधि धारण की, तो चंद्रगुप्त प्रथम ने।
कवि कालिदास किसके राजकवि थे? तो कवि कालिदास जो है वह चंद्रगुप्त द्वितीय विक्रमादित्य के राजकवि थे। उत्तर गुप्त युग में जो विश्वविद्यालय प्रसिद्ध हुआ वह था, तो वह जो है नालंदा विश्वविद्यालय था जो उत्तर गुप्त में प्रसिद्ध हुआ था। एरण अभिलेख का संबंध किस शासक से है? तो एरण अभिलेख का संबंध जो है वह भानुगुप्त के शासक से है। कौन सा राजवंश हूणों के आक्रमण से अत्यंत विचलित हुआ? तो गुप्त राजवंश जो है वह हूणों के आक्रमण से अत्यंत विचलित हुआ था। सती प्रथा का पहला उल्लेख कहाँ से मिलता है? तो सती प्रथा का पहला उल्लेख एरण अभिलेख से मिलता है। हितोपदेश के लेखक हैं, तो हितोपदेश के लेखक नारायण पंडित हैं। कौन है? नारायण पंडित हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन हमारा है वह है नाट्यशास्त्र की रचना किसने की? तो नाट्यशास्त्र की रचना भरत मुनि ने की है। अंकोर वाट कहाँ स्थित है? तो अंकोर वाट जो है कंबोडिया में स्थित है। पूरा पाषाण काल में आदि मानव के मनोरंजन के साधन थे, तो आदि मानव के मनोरंजन के साधन ऑप्शन ए शिकार थे। नालंदा विश्वविद्यालय किस लिए विश्व प्रसिद्ध था? तो नालंदा विश्वविद्यालय जो है वह बौद्ध धर्म दर्शन के लिए प्रसिद्ध था। आधुनिक मानव के हाल का पूर्वज है तो क्रोमैग्नन मनुष्य है। आधुनिक देवनागरी लिपि का प्राचीनतम रूप है तो ब्राह्मी है। संगम निम्न में से किससे संबंधित है? तो वह जो है विद्वानों से संबंधित है। पुहर कवेरी पट्टनम की स्थापना किसने की? तो करिकाल ने की है। गुप्त शासन के दौरान निम्नलिखित में से ऐसा व्यक्ति कौन था जो एक महान खगोल विज्ञानी और गणितज्ञ था? तो आर्यभट्ट था। प्राचीनतम तमिल देवता मुरुगन किस वैदिक देवता के सदृश है? तो वह जो है कार्तिकेय के सदृश है। गुप्त काल में उत्तर भारतीय व्यापार निम्नलिखित किस एक पत्तन से संचालित होता है? तो वह जो है ताम्रलिप्ति से होता है। गुप्त शासकों द्वारा जारी किए गए चांदी के सिक्के कहलाते थे, तो गुप्त शासकों द्वारा जारी किए गए चांदी के सिक्के जो है वह रूपक कहलाते थे। क्या कहलाते थे? रूपक कहलाते थे। अगला क्वेश्चन है, निम्न में किस काल में स्त्रियों की पुरुषों से बराबरी थी? तो गुप्त काल में जो है वह स्त्रियों की पुरुषों से बराबरी थी। नगरों का क्रमिक पतन किस काल की एक महत्वपूर्ण विशेषता है? तो वह जो है गुप्त काल की एक महत्वपूर्ण विशेषता है।
किस वंश के शासकों ने मंदिरों एवं ब्राह्मणों को सबसे अधिक ग्राम अनुदान में दिया था? तो वह जो है गुप्त वंश के शासकों ने जो है मंदिरों एवं ब्राह्मणों को सबसे अधिक ग्राम जो है अनुदान में दिया था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, समुद्रगुप्त की सैनिक उपलब्धियों का वर्णन किसके किस अभिलेख में उपलब्ध है? तो यह जो है प्रयाग के अभिलेख में उपलब्ध है। उत्तर गुप्त युग में जो विश्वविद्यालय प्रसिद्ध हुआ वह था, तो उत्तर गुप्त में जो विश्वविद्यालय प्रसिद्ध हुआ वह जो है नालंदा विश्वविद्यालय था। एरण अभिलेख का संबंध किस शासक से है? तो एरण अभिलेख का संबंध जो है वह भानुगुप्त शासक से है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संस्कृति का स्वर्ण युग था, तो भारतीय संस्कृति का स्वर्ण युग गुप्त काल था। फाहयान कहाँ के निवासी थे? तो फाहयान जो है वह चीन के निवासी थे। मंदिर निर्माण कला का जन्म सर्वप्रथम कब हुआ? तो मंदिर निर्माण कला का जन्म जो है सर्वप्रथम गुप्त काल में हुआ। गुप्त काल की सोने की मुद्रा को कहा जाता था, तो गुप्त काल की सोने की मुद्रा को दीनार कहा जाता था। हर्षवर्धन के समय में कौन सा चीनी तीर्थयात्री भारत आया था? तो हर्षवर्धन के समय में जो है ह्वेनसांग तीर्थयात्री भारत आया था। बंगाल का कौन सा शासक हर्ष का समकालीन था? तो बंगाल का जो है शशांक शासक जो है वह हर्ष का समकालीन था। ठीक है, ऑप्शन ए जो है वह सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हर्ष के शासनकाल में उत्तर भारत का सबसे महत्वपूर्ण शहर कौन था? तो हर्ष के शासनकाल में उत्तर भारत का सबसे महत्वपूर्ण शहर जो है वह कन्नौज था। हर्ष की आत्मकथा किसने लिखी? तो हर्ष की आत्मकथा जो है बाणभट्ट ने लिखी है। गुप्त राजा जिसने विक्रमादित्य की पदवी ग्रहण की थी वह जो है चंद्रगुप्त था। कन्नौज को सर्वप्रथम महत्व प्रदान करने वाले थे तो वह जो है मौखरी थे। निम्नलिखित में वह अंतिम बौद्ध राजा कौन था जो संस्कृत को महान विद्वान और लेखक था? तो वह जो है हर्षवर्धन था, जो संस्कृत का महान विद्वान और लेखक था। हवा महल कहाँ स्थित है? तो हवा महल जो है वह जयपुर में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बड़ा इमामबाड़ा कहाँ स्थित है? तो बड़ा इमामबाड़ा जो है वह लखनऊ में स्थित है। निम्नलिखित में से कौन बीज गणित के क्षेत्र में अपने योगदान के लिए विशेष रूप से जाना जाता है? तो भास्कर जो है बीज गणित के क्षेत्र में अपने योगदान के लिए विशेष रूप से जाने जाते हैं। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सबसे प्राचीन वाद्य यंत्र है?
तो निम्न में से अगर देखा जाए तो जो वीणा है वह सबसे प्राचीन वाद्य यंत्र है। गोविंद महल जो हिंदू वास्तुकला का अप्रतिम उदाहरण है स्थित है, तो वह जो है दतिया में स्थित है। टीपू सुल्तान की मृत्यु कहाँ हुई थी? तो टीपू सुल्तान की मृत्यु जो है वह श्रीरंगपट्टनम में हुई थी। सबसे अधिक निर्णायक युद्ध जिसने अंग्रेजों के भारत में प्रभुत्व को संस्थापित कर दिया था वह था बक्सर का युद्ध। कौन सा युद्ध था? बक्सर का युद्ध था। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, विजय स्तंभ कहाँ स्थित है? तो विजय स्तंभ जो है वह चित्तौड़गढ़ में स्थित है। निम्नलिखित में से भारत पर पहली बार आक्रमण करने वाला कौन था? तो भारत पर पहली बार आक्रमण करने वाला वह जो है अरब था। राष्ट्रकूट साम्राज्य का संस्थापक कौन था? तो राष्ट्रकूट का संस्थापक जो है वह दंती दुर्ग था। विरूपाक्ष मंदिर का निर्माण किसने किया था? तो विरूपाक्ष मंदिर का निर्माण जो है वह चालुक्य ने किया था। पल्लवों के एकाश्मीय रथ किस मिलने का स्थान है? तो महाबलीपुरम है। होयसल की राजधानी का नाम क्या है? तो होयसल की राजधानी का नाम जो है द्वार समुद्र है। चोल राजाओं ने किस धर्म को संरक्षण प्रदान किया? तो चोल राजाओं ने शैव धर्म को संरक्षण प्रदान किया। निम्नलिखित में से किस शासक के पास एक शक्तिशाली नौसेना थी? तो चोल शासक के पास में एक शक्तिशाली नौसेना थी। पहाड़ी काट कर एलोरा के विश्व विख्यात कैलाशनाथ मंदिर का निर्माण कराया था। तो कैलाशनाथ मंदिर का निर्माण जो है राष्ट्रकूटों ने करवाया था। चोल काल में निर्मित नटराज की कांस्य प्रतिमाओं में देवाकृति प्रायः चतुर्भुज है। कैसी है? चतुर्भुज है। गुरु नानक का जन्म कहाँ हुआ था? तो गुरु नानक का जन्म जो है वह तलवंडी में हुआ था। सिख धर्म का संस्थापक किसे माना जाता है? तो सिख धर्म का संस्थापक जो है वह गुरु नानक को माना जाता है। बंगाल और उड़ीसा में वैष्णववाद को लोकप्रिय बनाने का श्रेय किसे है? तो वह जो है चैतन्य को है। किस सिख गुरु की मृत्यु के लिए औरंगजेब जिम्मेदार है? तो वह जो है गुरु तेग बहादुर की मृत्यु के लिए औरंगजेब जिम्मेदार है। अकबर द्वारा बनाई गई श्रेष्ठतम इमारतें पाई जाती हैं। तो अकबर द्वारा बनाई गई श्रेष्ठ इमारतें जो है वह फतेहपुर सीकरी में पाई जाती हैं। प्रसिद्ध विजय विट्ठल मंदिर जिसके छप्पन तच्छित स्तंभ संगीतमय स्वर निकालते कहाँ स्थित है? तो यह जो है हम्पी में स्थित है।
भक्ति आंदोलन के प्रारंभिक प्रतिपादक थे, तो भक्ति आंदोलन के प्रारंभिक प्रतिपादक जो है रामानुज आचार्य थे। सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों का मुख्य व्यवसाय क्या था? तो सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों का मुख्य व्यवसाय जो है वह व्यापार था। हड़प्पा सभ्यता के निवासी थे, तो हड़प्पा सभ्यता के निवासी शहरी थे। निम्नलिखित में से कौन मूलतः जल या समुद्र का देवता था? तो वरुण जो है जल अर्थात समुद्र के देवता हुआ करते थे। अवेस्ता और ऋग्वेद में समानता है। अवेस्ता किस क्षेत्र से संबंधित है? तो अवेस्ता जो है वह ईरान क्षेत्र से संबंधित है। ऋग्वेद में अघन्य शब्द का प्रयोग किसके लिए किया गया है? तो ऋग्वेद में अघन्य शब्द का प्रयोग जो है वह गाय के लिए किया गया है। ऑप्शन डी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, मनुस्मृति मुख्यतः संबंधित है। तो मनुस्मृति जो है वह मुख्यतः समाज व्यवस्था से संबंधित है। सिकंदर के आक्रमण के समय उत्तर भारत पर निम्नलिखित राजवंशों में किस एक का शासन था? तो उस समय जो है नंद वंश का शासक था। निम्नलिखित में से किस राज्य में गणतंत्रात्मक शासन व्यवस्था नहीं थी? तो मगध में जो है वहां पर गणतंत्रात्मक शासन व्यवस्था नहीं थी। निम्नलिखित में से कौन सबसे पूर्वकालिक जैन ग्रंथ कहलाता है? तो चौदह पूर्व जो है वह पूर्वकालिक जैन ग्रंथ कहलाता है। निम्नलिखित में कौन सी बात बौद्ध धर्म तथा जैन धर्म में समान नहीं है? तो अहिंसा जो है बौद्ध तथा जैन धर्म में समान नहीं है। चोलों द्वारा किसके साथ घनिष्ठ राजनीतिक तथा वैवाहिक संबंध स्थापित किया गया था? तो वेंगी के चालुक्य के साथ में। दिल्ली सल्तनत की दरबारी भाषा थी, तो दिल्ली सल्तनत की दरबारी भाषा जो है वह फारसी थी। निम्नलिखित में से कौन सा शासक मुगल राजवंश से संबंधित है? तो मुगल राजवंश से संबंधित इल्तुतमिश शासक है। ऑप्शन ए जो है बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। तौल की सबसे छोटी इकाई कौन सी है? तो तौल की सबसे छोटी इकाई रत्ती है। पंजाब में भक्ति आंदोलन के अग्रदूत थे, तो पंजाब में भक्ति आंदोलन के अग्रदूत गुरु नानक थे।
आदीना मस्जिद कहाँ स्थित है? तो आदीना मस्जिद जो है वह बंगाल में स्थित है। असम का चैतन्य किसे कहा जाता है? तो असम का चैतन्य जो है शंकर देव को कहा जाता है। शिव जी के आध्यात्मिक गुरु कौन थे? तो शिव जी के आध्यात्मिक गुरु रामदास थे। कौन थे? रामदास थे। किस इतिहासकार ने अकबर द्वारा प्रतिपादित दीन इलाही को एक धर्म कहा? तो अबुल फजल ने दीन इलाही को एक धर्म कहा था। अकबर ने सर्वप्रथम वैवाहिक संबंध राजपूतों के जिस ग्रह से स्थापित किए वह था, तो वह जो है कछुआहों से किए थे। अंग्रेजी शासन काल में भारत का कौन सा क्षेत्र अफीम उत्पादन के लिए प्रसिद्ध था? तो अंग्रेजी शासन में भारत का जो है बिहार क्षेत्र अफीम उत्पादन के लिए प्रसिद्ध था। प्रार्थना समाज की स्थापना किसकी प्रेरणा के फलस्वरूप हुई? तो केशव चंद्र सेन की प्रेरणा से हुई थी। स्वतंत्रता प्राप्ति के समय महात्मा गांधी थे, तो स्वतंत्रता प्राप्ति के समय महात्मा गांधी कांग्रेस के सदस्य नहीं थे, ठीक है। जलियांवाला बाग के नरसंहार के समय भारत का वायसराय कौन था? तो जलियांवाला बाग के नरसंहार के समय में भारत का वायसराय लॉर्ड चेम्सफोर्ड था। कौन था? Lord Lord Chelmsford. दांडी यात्रा में गांधी जी ने कितनी दूरी तय करके नमक कानून का विरोध किया था? तो लगभग जो है तीन सौ पचासी किलोमीटर चल करके इन्होंने नमक कानून का विरोध किया था। स्वराज पार्टी की स्थापना किस वर्ष की गई थी? तो स्वराज पार्टी की स्थापना 1923 ईस्वी में की गई थी। कौन आजाद हिंद फौज से संबंधित नहीं है? तो आरसी दत्त जो है वह आजाद हिंद फौज से संबंधित नहीं है। बाकी जनरल मोहन सिंह, शहनवाज खान, गुरदयाल सिंह ढिल्लो यह सब आजाद हिंद फौज से संबंधित नेता थे। गांधी जी ने किस कानून को काला कानून कहा था? तो रालेट एक्ट को गांधी जी ने काला कानून कहा था। कौन सा भारतीय स्वतंत्र भारत का पहला गवर्नर जनरल बना? तो सी राजगोपालाचारी जो है भारत के पहले यानी स्वतंत्र भारत के पहले गवर्नर जनरल बने थे। गांधी जी किस गोलमेज सम्मेलन में भाग लेने के लिए लंदन गए थे? तो द्वितीय गोलमेज सम्मेलन लेने के लिए गांधी जी जो है लंदन गए हुए थे। असहयोग आंदोलन शुरू करने के समय भारत के वायसराय कौन थे? तो असहयोग आंदोलन शुरू करने के समय भारत के वायसराय लॉर्ड चेम्सफोर्ड थे।
जनरल डायर की हत्या किसने की थी? तो जनरल डायर की हत्या उधम सिंह ने की थी। महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु थे, तो महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु गोपाल कृष्ण गोखले थे। यह बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार जो है परीक्षाओं में पूछे गए हैं। ठीक है, सारे जहां से अच्छा हिंदोस्तां हमारा के रचनाकार हैं, तो सारे जहां से अच्छा हिंदोस्तां हमारा के रचनाकार इकबाल मोहम्मद है। दीन बंधु के नाम से कौन विख्यात है? तो दीन बंधु के नाम से सी एफ एंड्रूज विख्यात है। महात्मा गांधी की हत्या कब हुई थी? तो महात्मा गांधी की हत्या 30 जनवरी 1948 को हुई थी। भारत एवं पाकिस्तान का विभाजन किस योजना के तहत हुआ था? तो भारत एवं पाकिस्तान का विभाजन वह जो है माउंटबेटन योजना के तहत हुआ था। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के सबसे अधिक समय तक अध्यक्ष कौन रहे? तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के सबसे अधिक समय तक अध्यक्ष अबुल कलाम आजाद थे। जलियांवाला बाग में गोली चलाने का आदेश दिया था तो जनरल ओ डायर ने दिया था इसका आदेश। कहां पर? जलियांवाला बाग में गोली चलाने के लिए। काकोरी ट्रेन डकैती कांड के नायक कौन थे? तो काकोरी ट्रेन डकैती कांड के नायक जो है राम प्रसाद बिस्मिल थे। स्वतंत्र भारत के प्रथम महाराज्यपाल कौन थे? तो स्वतंत्र भारत के प्रथम महाराज्यपाल लॉर्ड माउंटबेटन थे। वर्ष 1919 में जलियांवाला बाग हत्याकांड कहां पर हुआ? तो यह जो है अमृतसर में हुआ था। जलियांवाला बाग हत्याकांड 1919 में कहां हुआ था? अमृतसर में हुआ था। यह आपको याद कर लेना है। नमक सत्याग्रह किस ईस्वी में प्रारंभ हुआ था? तो नमक सत्याग्रह जो है 1930 ईस्वी में प्रारंभ हुआ था। ऑप्शन ए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। कौन सी पुस्तक जवाहरलाल नेहरू ने लिखी थी? तो डिस्कवरी ऑफ इंडिया के लेखक जो है यानी जवाहरलाल नेहरू ने जो है डिस्कवरी ऑफ इंडिया लिखी थी। इंडियन लिबरल फेडरेशन की स्थापना किसने की थी? तो इंडियन लिबरल फेडरेशन की स्थापना एस एन बनर्जी ने की थी। भारत छोड़ो आंदोलन का नेतृत्व किया था, तो भारत छोड़ो आंदोलन का नेतृत्व इनमें से किसी ने नहीं किया था। ठीक है, ऑप्शन डी जो है सही आंसर हो जाएगा। करो या मरो का नारा यानी मंत्र किसने दिया था? तो करो या मरो का नारा यानी मंत्र महात्मा गांधी ने दिया था। निम्नलिखित में से किसने भारतीय राष्ट्रीय कराची के कराची अधिवेशन की अध्यक्षता की थी? तो कराची अधिवेशन की अध्यक्षता वल्लभ भाई पटेल ने की थी।
निम्न में से किस आंदोलन में सरदार वल्लभ भाई पटेल ने मुख्य भूमिका निभाई थी? तो बारदौली सत्याग्रह में सरदार वल्लभ भाई पटेल ने मुख्य भूमिका निभाई हुई थी। भारत के स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान महात्मा गांधी द्वारा स्थापित साबरमती आश्रम किस नगर के बाहर स्थित है? तो यह जो है साबरमती आश्रम जो है वह अहमदाबाद नगर के बाहर स्थित है। त्रिपुरा संकट की समाधि के बाद कांग्रेस का अध्यक्ष किसे चुना गया? तो त्रिपुरा संकट की समाधि के बाद में कांग्रेस का अध्यक्ष राजेंद्र प्रसाद को चुना गया था। कितने सुझाव दिया, सॉरी, किसने सुझाव दिया था कि स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को समाप्त कर दिया जाए? तो यह जो है महात्मा गांधी ने सुझाव दिया था। भारतीय मुसलमानों के पृथक राज के लिए पाकिस्तान शब्द का प्रयोग सबसे पहले किसने किया? तो पाकिस्तान का प्रयोग सबसे पहले जो किया था वह चौधरी रहमत अली खां थे। निम्नलिखित में से कौन सी कृति रविंद्रनाथ टैगोर की नहीं है? तो कपाल कुंडला जो है वह रविंद्रनाथ टैगोर की कृति नहीं है। भारत में जब क्रिप्स मिशन आया उस समय भारत का वायसराय कौन था? तो जब भारत में क्रिप्स मिशन आया था तो उस समय भारत के वायसराय लॉर्ड लिन लिथगो थे। गांधी जी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष कितनी बार बने? तो गांधी जी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष एक बार बने थे। इंकलाब जिंदाबाद का नारा किसने दिया? तो इंकलाब जिंदाबाद का नारा भगत सिंह ने दिया था। निम्नलिखित में से कौन भारत छोड़ो आंदोलन में शामिल नहीं हुए थे? तो बी आर अंबेडकर जो है भारत छोड़ो आंदोलन में शामिल नहीं हुए थे। भारत छोड़ो आंदोलन के समय इंग्लैंड का प्रधानमंत्री था, तो उस समय भारत छोड़ो आंदोलन के समय में इंग्लैंड के प्रधानमंत्री चर्चिल थे। कौन थे? चर्चिल थे। दक्षिण अफ्रीका में महात्मा गांधी द्वारा प्रकाशित पत्रिका का नाम था, तो दक्षिण अफ्रीका में महात्मा गांधी द्वारा प्रकाशित पत्रिका का नाम इंडियन ओपिनियन था। क्या था? Indian opinion. सविनय अवज्ञा आंदोलन 1930 की पराकाष्ठा में गांधी जी ने किसके साथ समझौते पर हस्ताक्षर किए? तो लॉर्ड इरविन के साथ में जो है गांधी जी ने समझौते पर हस्ताक्षर किए थे, इसलिए ऑप्शन ए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। 1946 में बनी अंतरिम सरकार में राजेंद्र प्रसाद के पास कौन सा विभाग था? तो 1946 में बनी अंतरिम सरकार में राजेंद्र प्रसाद के पास खाद्य एवं कृषि विभाग हुआ करता था। कवि इंकलाब जिन्होंने सारे जहां से अच्छा लिखा भारत के किस स्थान से संबंधित है? तो यह जो है कवि इकबाल जो है वह पंजाब राज्य से संबंधित थे। 1937 के चुनाव में कांग्रेस द्वारा बहुमत प्राप्त प्रांतों की संख्या थी, तो बहुमत प्राप्त प्रांतों की संख्या छह थी। कितनी थी? छह थी। भारत छोड़ो प्रस्ताव का आलेख बनाया था, तो भारत छोड़ो प्रस्ताव का आलेख महात्मा गांधी ने बनाया था। किसने असहयोग आंदोलन के दौरान कपड़ों का जलाया जाना एक निष्ठुर बर्बादी बताया था? तो रविंद्रनाथ टैगोर ने कपड़ों का जलाया जाना एक निष्ठुर बर्बादी का बताया था। महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका से भारत किस वर्ष में लौटे थे? तो महात्मा गांधी जो है वह भारत से 1915 वर्ष में भारत लौटे थे। कहाँ से? दक्षिण अफ्रीका से। भारत राष्ट्रीय कांग्रेस का 1938 अधिवेशन किस शहर में हुआ था? तो यह जो है हरिपुरा शहर में हुआ था। गांधी जी की मृत्यु पर किसने कहा हमारे जीवन में हमारे जीवन से प्रकाश चला गया? तो जवाहरलाल नेहरू की मृत्यु पर गांधी जी ने कहा कि हमारे जीवन से प्रकाश चला गया। फीनिक्स फार्म की स्थापना किसने की? तो फीनिक्स फार्म की स्थापना महात्मा गांधी ने की। उन्नीस सौ सैंतालीस के भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के दिल्ली अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? तो दिल्ली अधिवेशन की अध्यक्षता जो है राजेंद्र प्रसाद ने की थी। वर्ष 1932 में अखिल भारतीय हरिजन संघ के संस्थापक कौन थे? तो वर्ष 1932 में अखिल भारतीय हरिजन संघ के संस्थापक महात्मा गांधी थे। 1923 ईस्वी में चितरंजन दास एवं मोतीलाल नेहरू ने कहाँ स्वराज पार्टी की स्थापना की थी? तो इलाहाबाद में स्वराज पार्टी की स्थापना की थी। ठीक है, नेक्स्ट है, कहाँ 21 अक्टूबर 1943 को स्वतंत्र भारत की आज़ाद हिंद सरकार की घोषणा की गई थी? तो आज़ाद हिंद सरकार की घोषणा 21 अक्टूबर 1943 को सिंगापुर में की गई थी। निम्नलिखित में से किस पार्टी ने भारत छोड़ो आंदोलन का समर्थन नहीं किया था? तो भारत छोड़ो आंदोलन का समर्थन इनमें से किसी पार्टी ने नहीं किया था। हंटर आयोग की नियुक्ति की गई थी, तो हंटर आयोग की नियुक्ति जलियांवाला बाग हत्याकांड के बाद में की गई थी। भारत छोड़ो आंदोलन कब प्रारंभ हुआ? तो भारत छोड़ो आंदोलन 9 अगस्त 1942 को प्रारंभ हुआ था।
वह व्यक्ति जिसने अप्रैल को दिल्ली की जामा मस्जिद व प्रवचन मंच से हिंदू मुस्लिम एकता पर भाषण दिया, वह कौन थे? तो जिसने जामा मस्जिद से प्रवचन हिंदू मुस्लिम एकता पर भाषण दिया, वह जो है स्वामी श्रद्धानंद थे। निम्नलिखित में से किस पार्टी ने भारत छोड़ो आंदोलन का समर्थन नहीं किया? तो इनमें से सभी ने जो है भारत छोड़ो आंदोलन का समर्थन नहीं किया था। हिंदू महासभा ने नहीं किया था, कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया ने नहीं किया था, यूनियनिस्ट पार्टी ऑफ पंजाब ने भी नहीं किया था। ठीक है, गांधी जी के निम्नलिखित अनुयायियों में से कौन पेशे से एक शिक्षक थे? तो जे बी कृपलानी जो थे वह पेशे से शिक्षक थे। यह जो है गांधी जी के अनुयायियों में से एक थे। भारतीय स्वतंत्रता संघर्ष के दौरान निम्नलिखित में से किसने फ्री इंडियन लीजन नामक सेना बनाई? तो सुभाष चंद्र बोस ने फ्री इंडियन लीजन नामक सेना बनाई हुई थी। दिल्ली के किस सुल्तान को इतिहासकारों ने विरोधों का मिश्रण बताया था? तो मोहम्मद बिन तुगलक सुल्तान को इतिहासकारों ने विरोधों का मिश्रण बताया हुआ था। लोदी वंश का अंतिम शासक कौन था? तो लोदी वंश का अंतिम शासक इब्राहिम लोदी था। कौन था? इब्राहिम लोदी था। इनाम भूमि किसे दिया जाता है? तो इनाम भूमि जो है वह विद्वान और धार्मिक व्यक्ति को दिया जाता है। उत्तरी भारत की प्रथम मुस्लिम महिला शासक दिल्ली पर राज करने वाली प्रथम महिला शासक थी। तो रजिया सुल्तान जो है वह उत्तरी भारत की प्रथम मुस्लिम महिला शासक थी, जिन्होंने दिल्ली पर राज करने वाली प्रथम महिला शासक थी। ठीक है, दिल्ली के प्रथम सुल्तान कौन थे जिन्होंने दक्षिणी भारत को पराजित करने का प्रयास किया था? तो अलाउद्दीन खिलजी थे जिन्होंने दक्षिणी भारत को पराजित करने का प्रयास किया था। यात्री इब्न बतूता कहाँ से आया था? तो इब्न बतूता जो है वह मोरक्को से आया था। संभाजी के बाद मराठा शासन को निम्नलिखित में से किसने सरल और कारागार बनाया था? तो बालाजी विश्वनाथ ने जो है संभाजी के मराठा शासनकाल को सरल और कारगर बनाया था। शिवाजी के अष्ट प्रधान का जो सदस्य विदेशी मामलों की देखरेख करता था वह था, तो सुमंत जो थे वह शिवाजी के अष्ट प्रधान के सदस्य थे जो विदेशी मामलों की देखरेख किया करते थे। शिवाजी को पहाड़ी चूहा व साहसी डाकू की संज्ञा किसने दी? तो शिवाजी को पहाड़ी चूहा व साहसी डाकू की संज्ञा औरंगजेब ने दी थी। निम्नलिखित यूरोपीय शक्तियों में किसने शिवाजी को तोपें प्रदान की थी? तो तोपें जो है अंग्रेजों ने प्रदान की थी।
मराठा राज्य का दूसरा संस्थापक किसे कहा जाता है? तो मराठा राज्य का दूसरा संस्थापक बालाजी विश्वनाथ को कहा जाता है। शिवाजी के प्रशासन में पेशवा कहा जाता था। तो पेशवा किसे कहा जाता था शिवाजी के प्रशासन में? प्रधानमंत्री को पेशवा कहा जाता था उस समय, ठीक है। निम्नलिखित में से गुरिल्ला युद्ध का पथ प्रदर्शक कौन था? तो गुरिल्ला युद्ध का पथ प्रदर्शक शिवाजी थे। कौन थे? शिवाजी थे। शिवाजी ने मुगलों को किस संधि के द्वारा किलों को हस्तांतरित किया था? तो पुरंदर संधि के द्वारा किलों को हस्तांतरित किया था। ऑप्शन बी जो है बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। शिवाजी को राजा की उपाधि किसने प्रदान की थी? तो शिवाजी को राजा की उपाधि औरंगजेब ने प्रदान की थी। शिवाजी के राजनीतिक गुरु एवं संरक्षक कौन थे? तो शिवाजी के राजनीतिक गुरु एवं संरक्षक दादाजी कोंडदेव थे। कौन थे? दादाजी कोंडदेव जो है वह शिवाजी के राजनीतिक गुरु एवं संरक्षक थे। किसे अंतिम महान पेशवा कहा जाता है? तो माधवराव को अंतिम महान पेशवा कहा जाता है। मराठा साम्राज्य की सबसे बहादुर महिला कौन थी? तो मराठा साम्राज्य की सबसे बहादुर महिला ताराबाई थी। भारत एक समुद्री मार्ग की खोज की गई थी। तो भारत एक समुद्री मार्ग की खोज पुर्तगालियों द्वारा की गई थी। दयानंद सरस्वती द्वारा स्थापित है। तो दयानंद सरस्वती द्वारा स्थापित आर्य समाज है, यानी आर्य समाज की स्थापना दयानंद सरस्वती द्वारा की गई थी। किसने महिलाओं के लिए वामाबोधिनी पत्रिका निकाली? तो केशव चंद्र सेन ने महिलाओं के लिए वामाबोधिनी पत्रिका निकाली थी। राजा राम मोहन राय के इंग्लैंड जाने के पश्चात किसने ब्रह्म समाज की बागडोर संभाली? तो राजा राम मोहन के इंग्लैंड जाने के बाद में रामचंद्र विद्या सागर विद्यावागीश ने ब्रह्म समाज की बागडोर संभाली थी। नेक्स्ट है, सर टॉमस मुनरो किस भूराजस्व बंदोबस्त से संबंधित है? तो यह जो है रैयतवाड़ी बंदोबस्त से संबंधित है। कौन? Sir Thomas Munro. राजा राममोहन राय और डेविड हियर निम्नलिखित की स्थापना से जुड़े थे। तो यह जो है हिंदू कॉलेज की स्थापना से जुड़े थे। कौन कौन? राजा राममोहन राय और डेविड हियर। किसके प्रयासों के कारण ब्रह्म समाज की शाखाएं उत्तर प्रदेश, पंजाब व मद्रास में खोली गई थी? तो केशव चंद्र सेन के प्रयासों के कारण में ब्रह्म समाज के शाखाएं उत्तर प्रदेश, पंजाब, मद्रास आदि जगहों पर खोली गई थी। राजा राममोहन राय किससे संबंधित नहीं है? तो संस्कृत शिक्षा से संबंधित राजा राममोहन राय नहीं है। यह जो है विधवा पुनर्विवाह, अंग्रेजी शिक्षा, सती प्रथा आदि से संबंधित है। ठीक है, अगर ऐसे नाम आते हैं तो राजा राममोहन राय का नाम लिया जाता है।
अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की? तो अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय की स्थापना सैयद अहमद खान ने की थी। फारसी साप्ताहिक मिरातुल अखबार को प्रकाशित करते थे तो राजा राम मोहन राय करते थे। महाराष्ट्र के किस सुधारक को लोकहितवादी कहा जाता है? तो गोपाल हरि देशमुख को लोकहितवादी कहा जाता है। बिरसा मुंडा किसके पक्ष में थे? तो बिरसा मुंडा इनमें से किसी के पक्ष में नहीं थे। छोटा नागपुर जनजाति विद्रोह कब हुआ था? तो यह जो है 1820 ईस्वी में हुआ था। कौन सा विद्रोह? छोटा नागपुर जनजाति विद्रोह। गांधी जी का चंपारण सत्याग्रह किससे जुड़ा हुआ था? तो गांधी जी का चंपारण सत्याग्रह तीन कठिया से जुड़ा हुआ था। तो आशा करते हैं ये वीडियो आपको बहुत ही अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगे तो आप प्लीज़ वीडियो को शेयर करें, लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस कर दें, जिससे कि हमारे वीडियो डालते ही आपको नोटिफिकेशन मिल सके। तो चलिए, thank you, जय हिंद, जय भारत।